हलो फ्रेंड्स हाई हलो कैसे हो आप लोग दोस्तों आज मैं आपको अर्ली मॉनिंग लेकर जा रही हूं रिशिकेश के ट्रिप पर इसमें मैंने अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ यह ट्रिप प्लाइन किया है और अलोहा अपार्टमेंट चूर्स किया आप लोग देख रह क्रोकरी पानी आरो सब कुछ यह कमरा है हमने टू भी अचके लिया था यह हमारा यह वन रूम है और इसके बगल में सेकेंड रूम है तो आप देख रहे हो बहुत ही सुन्दर है बहुत ही बढ़ी हाव व्यू है इसमें इस वाले कमरें में बालकनी नहीं है लेकिन बालकनी इसमें नहीं हमने इसमें पूरी प्रोपर्टी इंजॉइ की थी मदब स्वीमिंग पूर कीट्स प्ले एरिया सब कुछ है महां पर और कमरें बहुत स्पेशियस है रूम बहुत अच्छा है बॉनिंग जियाना जियाना सो गई थी थोड़े देर महां पर तो देख रहो ही मैं बालकनी से ले रही हूं इसका वीडियो मैंने बनाया है जो कि बहुत ही सुन्दर बालकनी व्यू है मतब आपको एक तरफ गंगा व्यू देखेगा और प्रॉपर्टी का भी व्यू देख यहान पर्डे का 12,000 है जिसमें हमें दो कपले मिले लिया था तो हमें ठीक ठीक पड़ा था तो यह गंगा जी है फीछे पहार है हिले पुरा यह मंदिर है और यहां पर यह प्रूरी प्रॉपर्टी आपको दिक रही है जिसमें केट्स विए एरिया स्वीमिंग और सारी ची हाई दोस्तों अलोहा की बुकिंग आप कहीं से भी कर सकते हो किसी भी साइट से कर सकते हो हमने Make My Trip से की थी और अलग-अलोहा आएंगे जो किसे प्ली आएगा अलोहा प्लीस भी आएगा तो हमने अपार्टमेंट वाला बुकिया था जो की हमारी रिस्टिवल प्राइंगे था हमें 2BH के मिलाया और बहुत ही ब्युटिफूल इंटिरियर वगारा करा के रखा हुआ था यहाँ जियाना आपके तीछे क्या है क्या है क्लाउड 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 क् मेरे जहते हैं आपना कोख कर सकते हो जो केर कर हैं वह आपको पूरी हम करते और ऑब तक अगर बढ़ा को च blends सकते हो अगर को lt विछ फोन कर के मंगा सकते हो अगर आपको को किड़े क्या है को कि इस पुछ explo Tinglee Wales at माइक्रोवेब से लेके गैस ओला, इंडक्शन, केटल, सब कुछ और वाश्रों वगएरा भी बहुत अच्छे हैं बहुत बढ़ी है यह इनका किट्स प्ले एरिया है जहां पर हम आये थे और आप देख रहे होगे यहां पर चिडियों की बर्स की कितनी ज्यादा ज्यादा इ कुछ आरे कि अप्रेलर्य से आप सारी आपार्टमेंट देख रहे होगे कितने बड़ी आपार्टमेंट है पहती बड़ा है अलोहा वागें कि मावदा आया भोग के टैंपल के उन्हें कंपल है जिए टैंपल गलतेर तरीपेसे बड़ा में तनी तो मामई करो, इसको राँ बाँचे करो हुआ है मैं सबस्कne करो अशी है जो एज जोप करें इसमे ऊणन टो ऑज़ कंम है पटो पहुति करें तो का मेंकर हैं निसम में आपने किशा पांगे हैं है जो कि दो आपकर करें ना झाले तो इंल तो खुलिए किस्व थे निंग स्वुभी के साड़े 5 बज रहे हैं और समय छे बजगे है तो साड़े 5 बज तो मैं आखी थी कर दो आ रही है गंघागा वियुल स्थ्राइब शुब्स बःगा रे हुआ है को बिटल पर जलुखे है अर हम कर रहे है इस भी पस थी ना मारा पूर गंगा जीर इस जोह 10 आखोल है टॉप फ्लोटे है आज़ी करते हैं लवी मॉड़ी खावा बहुत अच्छी है बहुत ठंडी है फर्स्स दे तो दोस्तों पुरा रेनी डे था पुरा तो हमने ज्यादा था टाइम स्पेंड किया था होटल में होटल बहुत ही अच्छा है मतलब आप कहीं भी नी जा रहे और होटल में ही रोक रहे हो तो आपके ही मज़े है मज़े ही मज़े है बहुत ही नीट एंड क्लीन बहुत ही अच्छा बहुत ही इस्पेशियस बहुत बड़े बड़े रूम और फैमिली मतलब बहुत अच्छा क्राउड लोकेशन व्यू नेचर मतलब सास इतनी अच्छी ली जा रही थी ना पूरी ऑक्सिजन वाली यह मैंने 360 व्यू लिया है जि सुबह सुबह मजह ले रहे हूं बहुत ही ब्यूटिफुल और यह देखो सारा अपार्टमेंट है यह तो बैकसाइड का अपार्टमेंट है जहां पर आपको गंगा व्यू और स्वीमिंग व्यू पूल व्यू और नेचर लिख रहा है इसके आगे गार्डन व्यू वाले अपार्टमेंट है उसका प्राइज अलग है लेकिन बहुत जादा फ़र्क नहीं है प्राइज में आप अगर अवेलेबल अगर अवेलिटी पे डिपेंड करता है अगि अवेलेबल होगा तो आपको यह वाला वियू मिल जाएगा बाकी बहुत ही अच्छा वीव है जाना जाना जीगू इनका इंटीरियर भी मुझे बहुत अच्छा लाएगा श्रामन दीगू है जी को से हाइए जी को स्क्रेश को स्क्रेश को यह दोस्तों इनका इंडूर किट्स प्ले एरिया जो की बहुत ही स्पेशियस था बहुत अच्छा था और काफी चीजे क्रियेटिविली करने वाली थी यहां पे पेंटिंग वगरा भी होती है बच्चों को पेंटिंग ग्लास स्टों पेंटिंग कराते हैं टीशिट पर पेंटिंग कराते हैं पर इसारी पेंटिंग जूले तो बहुत सारे लगे हुए अंदर इंडूर वाले और बाकी यहां पे सुबह मॉर्णिंग में योगा भी होता है योगा भी होता है वाक भी करा नेत कराते हैं वाक के यली भी लेके जाते हैं, पूरी टीम होती है, योगा भी कराती है अंदर और बड़ा अच्छा सा फील आतर है, योगा के लिए आपको सुपह मौनी में 6 o'clock यहां पे अंदर आना पड़ेगा, यह मैंने कुछ जियाना की पिचर लेती है, आएए मैं हूँ, यह टी-शेट, यह टॉप यह टो को पीछे बैक साइड में अपार्टमेंट है, यह सारी गर्स जा रही है, राफ्टिंग के लिए, यह बीच में हम कहीं रुप गयते हैं, तो हमने गंगा जी के थोड़े से स्नान कर लिया था, जियान, पानी बहुत साथा ठंडा था, मैं तो गई नहीं, लेकिन यह तीनों चले गए तरहें, यह दोस्तों हम जा रहे हैं, बीटल्स काफे की तरफ, जो की बहुत ही सुन्दर और बहुत ही प्यारा व्यू है, यह बीटल्स की बगलवला है, कैफे, यह पे हन्मान जी की मोर्ती है, यह पे शूज बाहर उतार के जाने पड़ते हैं, यह बीटल बिल्कूल गंगा के किनारे है, बहुत ही सुन्दर गंगा जी जी निकल रही है, सामने आप देखोगे लक्षमर जूला पर लाइटिंग देख रही होगी, बहुत ही ब्यूटिफुल है, यह तो इस कैफे की खासियत है, यहां पे बैठे कोफी लो, शेक लो मजा ही आजाए यह दोस्तों मैं हूँ, मैंने अपनी कुछ सेल्फी, कुछ सेल्फी वीडियो बनाने की कुछिश की थी, कि मैं अपने आपको थोड़ा कैप्चर कर सुकूँ, कुछ सेल्फी फोटो भी ले रही हूं, साथ ही साथ वीडियो के साथ, क्योंकि यह सीनरी तो बहुत ही जादा स अंदर है यह दम शाम का वक्त है जो कि बहुत अच्छा है कि अगया है जो फिल्स पॉप इसके अगया जो अगया है जो कि अगया है अगया है यह में वहीं से परचेस किया था एंकलेट सुन्दर जब तो अच्छा मॉसम होगा है तो हमने थोड़ी सुइमिंग भी की थी पूल के पूरे मजे लिए कम से कम दो घंटे हम पूल में पड़े रहे हैं पूरी मस्ती की और जियाना को भी बहुत मजा है जियाना को बहुत अच्छा लगता है यहां पर आपको सुइमिंग कॉस्टिम लेका आना पड़ेगा अगर आप नहीं लाते हैं तो रेंट पे लेना पड़ेगा जो कि बहुत ही मिनिमम्म चार्जेश है पूल बहुत नीट और क्लीन था बहुत अच्छा था है यहां पे रेस्ट्रॉन भी है लोग बहुत लोगों ने मुझे बोला कि रेस्ट्रॉन में ऐसे अलाओ नहीं करते हैं ज मतलब बहुत ही अच्छा ने का इनका मतलब बहुत ही अच्छा रेस्ट्रॉन था हैं अनका मतलब बलाजीज खाना है हमने लिया था मतलब बफे था मौनिंगा ब्रेक फास्ट और हमने तूटके खाया तशे था बहुत ही बहुत ही अभर Action harlt blessings मत लोग टेस्ट बहुत ही आपको देख जाएगी के फोटो और हम ना अपने अपार्टमेंट से मतलब अलुहा से थोड़ा सा ही आगे वौकिंग डिस्टेंस पे गंगा जी का गहाट है किनारे किनारे पे है जहां पर रेत वगएरा है और हमने वहां पर जाकर बहुत मस्ते की जाना ने भी बहुत मस्ते की है यह हमारी कुछ पिचर से जो कि लांस में मैंने लगाई रखी है जिसमें बीटल्स कैफे हैं यहां पर हमने लंच वगरा किया था और और यह सारी पिचर्स देख रहे हैं लोहा की है दोस्तों यह आपको वीडियो कैसा लगा इसे प्लीस लाइक शेर सब्सक्राइब प